हेलो एवरीवन, मैं Radhe Tailor. आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूँ Jack Sewing Machine की सारी सेटिंग्स कैसे होता है और आप इसे कैसे सीख सकते हो। इस वीडियो में आपको लाइव एग्जांपल ही परफेक्ट तरीके से Jack Sewing Machine की सारी सेटिंग्स डिटेल में बताने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं।
सो दोस्तों, Jack machine की सारी सेटिंग मैं आपको डिटेल में बताऊंगा, आप इसे किस तरह से यूज़ कर सकते हैं। ये सारी सेटिंग है जो कि मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। सो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा नीडल पोजीशन को किस तरह से चेंज करते हैं। सो दोस्तों, आप इसे देख सकते हैं जो नीडल पोजीशन है ये ऊपर है, लेकिन इसमें डिस्प्ले में भी बता रहा है कि नीडल पोजीशन ऊपर है, तो इसको हम नीचे भी करते हैं। सो दोस्तों, मैं आपको पहले चला के बता दूँ, ये नीडल पोजीशन चलने के बाद वापस से ऊपर शिफ्ट हो जाता है, तो इसको हम वापस से नीचे करने वाले हैं। तो नीडल पोजीशन को नीचे करने के लिए जो प्लस आइकन है इसको दबा के रखना पड़ेगा, तो आपका नीडल पोजीशन है वो नीचे आ जाएगा। सो दोस्तों, ये नीडल पोजीशन नीचे आ गया है और अब हम मशीन चला के देखते हैं तो नीडल नीचे रुकने वाला है, ऊपर नहीं रुकेगा। सो दोस्तों, आप इसे देख सकते हैं ये जो नीडल पोजीशन है वो नीचे ही रुक रहा है, ऊपर नहीं रुक रहा है। तो अब हम वापस से इसको ऊपर की तरफ शिफ्ट करते हैं। सो दोस्तों, ये प्लस वाले आइकन को दबा के रखना है आपको, तो ये जो नीडल की पोजीशन है ये ऊपर शिफ्ट हो जाएगी अप पे। सो दोस्तों, ये अप पे शिफ्ट हो गया है और अब नीडल की पोजीशन है वो ऊपर रहेगी, नीचे नहीं रुकेगी। सो दोस्तों, आप इसे देख सकते हैं ये नीडल का जो पोजीशन है वो ऊपर ही रुक रही है, नीचे नहीं रुक रही। सो दोस्तों, जैक मशीन की जो स्पीड है इसको किस तरह से सेट करते हैं। सो दोस्तों, मैं आपको बता दूं, ये फैक्ट्री मोड पे है और इसको हम लाते हैं एल पे, और ये एल से इसकी स्पीड होती है। तो इसकी जो स्पीड है वो सबसे कम कितनी है वो भी मैं आपको बता दूं। इसकी सबसे कम स्पीड है 2 की और सबसे ज़्यादा स्पीड है 50 की। तो इसको लाते हैं हम, ये 5 पे इसकी सबसे कम स्पीड है, इसकी स्पीड है सीधा 50 पे। तो इसको हम अभी लेके आते हैं 5 पे पहले। सो दोस्तों, 5 की स्पीड पे लाके ये प्लस आइकन दबाना होता है तो ये स्पीड सेट हो गया। और अब मैं आपको बता दूं ये स्पीड 5 पे ही चलने वाली है। सो दोस्तों, आप इसे देख सकते हैं ये स्पीड 5 पे चलेगी और अब इसकी जो स्पीड है वो आप इसे देख सकते हैं 5 पे है। तो अब हम इसको बढ़ाते हैं। सो दोस्तों, इसकी जो स्पीड हमने कितना भी बढ़ा लिया है ये 5 पे से ज़्यादा नहीं चलने वाला है और इसकी स्पीड जो है वो 5 पे ही है। तो इसकी जो स्पीड है इसको हम वापस से बढ़ाते हैं, 50 पे लेके आते हैं। सो दोस्तों, ये दोनों बटन को आपको प्रेस करके रखना है, बटन को आपको इस तरह से दबा के रखना है और ये एल आ गया। और उसके बाद इसकी जो स्पीड है इसको हम 50 पे लेके चलते हैं। सो दोस्तों, आप इसे देख सकते हैं ये 5 पे आ गया और उसके बाद मैं दबाऊंगा तो ये 50 पे सीधा। सो दोस्तों, ये 50 पे शिफ्ट हो गया और इसको प्लस को दबाएंगे तो ये सेट हो जाता है। सो दोस्तों, ये मशीन का जो स्पीड है वो सेट हो गया है। सो दोस्तों, इसकी जो स्पीड है वो हमने 50 पे सेट कर लिया और अब इसकी 50 की स्पीड कितनी है वो भी मैं आपको बता दूं। सो दोस्तों, ये रही इसकी 50 की स्पीड और अब मैं इसकी जो स्पीड है वो कम कर लेते हैं। इसकी जो स्पीड है इसको हम थोड़ा सा कम कर लेते हैं, तो इसकी स्पीड कर लेते हैं हम 30 पे।
सो दोस्तों इसकी जो स्पीड है वो 30 पे आ चुकी है और अब मैं इसकी जो स्पीड है 30 पे चलाते देखता हूँ। सो दोस्तों इसकी 10 पे लेके आता हूँ। सो दोस्तों ये इस मशीन की जो स्पीड है वो 10 पे है और अब मैं अगली सेटिंग बताता हूँ आपको। सो दोस्तों इसके ऊपर डिस्प्ले जो माइनस का निशान होता है इसको कैसे हटाते हैं और किस तरह से लाते हैं, सो दोस्तों ये मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। सबसे पहले ये दोनों बटन को आपको इस तरह से दबा के रखना है और उसके बाद इसका A1 लेके आना है। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं ये फैक्ट्री मोड पे है, ये L से इसकी स्पीड आती है और ये A0 है और ये A1 है। A1 को हम प्लस करके दबा के रखते हैं तो ये सेट हो जाता है। तो अभी पता चलेगा आपको इसका जो माइनस का जो चिन्ह है, माइनस का जो डाउन का जो निशान है वो इसकी ये है और इसको ला भी सकते हैं और इसको हटा भी सकते हैं। सो दोस्तों इसको लाया है मैंने और इसको हटा के बताता हूँ आपको। तो दोनों बटन को आपको इस तरह से दबा के रखना है और उसके बाद इसका जो A1 का पोजीशन आपको लेके आना है, ये L है और आपको A1 लेके आना है और A1 में आपको A0 करना है तो ये जो निशान है वो हट जाएगा। सो दोस्तों अभी मैंने इस निशान को हटा दिया है और अब मैं आपको मशीन जो चला के बताता हूँ तो ये जो निशान है वो नहीं आता है। तो इस तरह से इसका जो माइनस का निशान है वो हटा सकते हैं। लेकिन फिर भी अगर आपको माइनस का निशान हटाने के बाद भी आपको इसका जो लाना हो वापस तो यहाँ पे ऐसे दबा के रखोगे तो ये निशान वापस से आ जाएगा। और निडल पोजीशन आप इस तरह से चेंज कर सकते हो, ये ऊपर और ये वापस से बटन दबाओगे तो ये नीचे आ जाएगा। सो दोस्तों ये नीचे है और अभी मैं बटन दबा के रखता हूँ, ये ऊपर आ गया। सो दोस्तों ये बटन निडल है वो जो ऊपर रुक रही है। सो दोस्तों जैक मशीन का जो निडल है और ये जो फंक्शन है इसको कैसे चालू करते हैं, कैसे बंद करते हैं। सो दोस्तों मैं आपको बता दूं ये अभी बंद है तो इसको पहले चालू करते हैं और उसके बाद इसको बंद भी करेंगे। सो दोस्तों आपको दोनों बटन को इस तरह से दबा के रखना है और उसके बाद इसका B1 लेके आना है। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं ये फैक्ट्री मोड, ये L से इसकी स्पीड आती है और ये निडल पोजीशन चेंज करने का और ये B0 है। सो दोस्तों ये B0 है और अभी ये B2 है। B1 लेके आते हैं और इसको सेट कर देते हैं B1 पे। और B1 पे सेट करने से क्या होता है वो भी मैं आपको बता दूं। ये जो एक बटन दबा के रखना है ये एक बार नीचे जाएगा और एक बार ऊपर आएगा। सो दोस्तों और अगर आपने इसको बटन को दबा के रखा तो ये एक नंबर की स्टिच आती है। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं ये 2 नंबर की स्पीड स्टिच है जो कि आपको डिस्प्ले पे दिखेगी। सो दोस्तों ये 2 नंबर की स्पीड है इसकी और अगर आप बटन एक बार दबाते हो तो ये बार ऊपर चले जाता है और ये नीचे आ जाता है। सो दोस्तों इसे देख सकते हैं ये इस तरह से सेट होता है B1 में और ये B2 में आप इसे देख सकते हैं। मैं B2 कर देता हूँ और इसको B2 पे सेट करते हैं। दोनों बटन को दबा के रखना है और इसका B2 लेके आते हैं पहले। सो दोस्तों ये B1 पे है और इसका जो B2 पे लेके आते हैं और इसको सेट कर देते हैं। B2 पे हमने सेट कर लिया। B2 पे ये क्या काम आता है सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं। ये जो B2 है इसमें आपको बटन दबा के रखने पे कोई भी स्टिचिंग 2 नंबर की स्टिचिंग इसकी आती है।
सो दोस्तों B2 में इसका ये काम आता है, ये पूरा एक राउंड घूमता है। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं, ये धागा को वापस नीचे ले जाके वापस ऊपर लेके आता है। ये B2 इस तरह से काम करता है। और अभी मैं B0 कर देता हूँ, यानी इसको बंद कर देता हूँ। सो दोस्तों दोनों बटन को हम दबा के रखेंगे और उसके बाद इसका B2 बंद कर देंगे। ये फैक्ट्री मोड, ये L से इसकी स्पीड है और ये B2 और ये 0 कर देते हैं और ये सेट कर देते हैं तो ये बंद हो गया है। ये अभी काम नहीं करेगा, हमने इसको बंद कर दिया है और वापस से हम इसको चालू कर लेते हैं 1 पे ले आके। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं, ये 1 पे सेट कर दिया हमने और ये चालू हो गया है। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं ये चालू हो गया है। सो दोस्तों जैक मशीन की अगली सेटिंग के बारे में आपको बताता हूँ। तो दोस्तों दोनों बटन को इस तरह से दबा के रखते हैं और उसके बाद इसका G1 लेके आते हैं और G1 में क्या आता है। सो दोस्तों ये G1 है और इसको मशीन का जो Error 7 आता है वो नहीं आएगा। इस मशीन को हम उल्टा कर देते हैं तो भी Error 7 नहीं आएगा। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं ये Error 7 नहीं आ रहा है और हमने इसको हटा दिया है अभी हाल फिलहाल Error 7। और अब हम मशीन को चलाएंगे, जो एक्सीलेटर है इसको दबाएंगे तो भी मशीन चलेगा। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं ये Error 7 नहीं आ रहा है और मशीन चालू है। डिस्प्ले पे आपको पता चल रहा है कि मशीन चालू है। और अब हम इसका Error 7 लेके आते हैं। सो दोस्तों ये दोनों बटन को हमको इस तरह से दबा के रखना है और उसके बाद इसका Error 7 लेके आना है। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं ये B1 और ये G और ये 1 पे हमने सिलेक्ट कर लिया है। और अब हम इसका जो है Error 7 किस तरह से आता है। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं मशीन को हम इस तरह से उल्टा कर लेते हैं तो ये Error 7 दिखाएगा। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं ये Error 7 है। सो दोस्तों अगर आपके मशीन में जो ऑयल कम हो जाता है तो इसमें से Error 7 बताता है, तो इसको आप इस तरह से बंद भी कर सकते हो। तो मैंने ये चालू किया और आपको दिखा रहा हूँ कि ये Error 7 किस तरह से आता है। तो अब हम इसको मशीन को वापस से रखेंगे तो ये Error 7 नहीं बताएगा, ये हट जाएगा। अगर आपका मशीन का जो ऑयल है बहुत ज़्यादा लो हो गया तो Error 7 बता रहा है, तो कुछ टाइम के लिए आप इसको बंद कर सकते हैं ये फीचर्स को ना, बल्कि ये जो फीचर है इसको चालू रखना चाहिए, इससे आपका मशीन एकदम मेंटेन रहेगा। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं वापस से हम इसको वापस से चालू कर देते हैं और अभी मैं आपको बताता हूँ इसका। सो दोस्तों ये वापस से मैं इसको बंद कर देता हूँ। अभी मैं आपको बताता हूँ ये Error 7 नहीं आएगा और ये मशीन चालू रहेगा। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं ये मशीन Error 7 नहीं आ रहा है, एकदम 0 0 है। और अब मशीन चलाएंगे तो ये मशीन चलेगा। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं ये इस पर बता रहा है स्क्रीन पे कि ये मशीन चालू है और चल रही है। सो दोस्तों ये Error 7 नहीं आता, ये इसका सेटिंग के लिए इसके लिए इस तरह से सेटिंग किया जाता है। तो Error 7 हटा भी सकते हैं और Error 7 ला भी सकते हैं, लेकिन कुछ टाइम के लिए अगर आपके मशीन में ऑयल थोड़ा कम हो गया है, Error 7 आ रहा है, तो इसको हटाने के लिए ये इसे यूज़ कर सकते हैं।
सो दोस्तों, अब मैं इसकी अगली सेटिंग के बारे में आपको बताता हूँ। तो दोनों बटन को हम इसको दबा के रखेंगे और अब हम इसकी जो H30 का मतलब होता है कि ये 30 मिनट के बाद आपका मशीन बंद हो जाएगा। तो अब हम इसको लेके आते हैं 60 पे। ये 60 मिनट के बाद आपका मशीन बंद हो जाएगा अगर आप कुछ काम नहीं कर रहे हो तो। और ये 50 मिनट के बाद, और ये 40 मिनट के बाद, और ये 30 मिनट के बाद, और उसके बाद ये 20 मिनट के बाद बंद हो जाएगा, और ये 10 मिनट के बाद। और हमने ये ज़ीरो कर दिया है, तो हम अगर काम कर रहे हैं और मशीन चालू है लेकिन फिर भी मशीन चालू रहेगी, ये बंद नहीं होगा। सो दोस्तों, ये हमने इसको दबा दिया है और अब ये मशीन बंद नहीं होगा। लेकिन अब वापस से हम लेके आते हैं 60, 50, 40, 30, 20 और 10। तो 10 पे हमने सिलेक्ट कर दिया। अगर हम कुछ काम नहीं करें मशीन पे तो 10 मिनट बाद ये मशीन अपने आप बंद हो जाएगा, ऑफ हो जाता है। तो इसको इस तरह से इसको यूज़ किया जाता है। 60 मिनट से लेके 10 मिनट तक आप इसको इस तरह से यूज़ कर सकते हो। मशीन को बंद 10 मिनट पे सेट करके रख सकते हैं। तो अगर आप कहीं लेट, अगर आप 10 मिनट के बाद आए तो आपको मशीन बंद मिलेगी, आपको वापस से चालू करना पड़ेगा। और अगर आप 10 मिनट में आ गए तो मशीन आपको चालू मिलेगी। ये इस तरह के फंक्शन है, आपको इस तरह का फंक्शन आप यूज़ कर सकते हो। सो दोस्तों, अब मैं इसकी अगली सेटिंग के बारे में आपको बताता हूँ। सो दोस्तों, दोनों बटन को हम इसको दबा के रखेंगे और इसकी अगली सेटिंग क्या है वो भी मैं आपको बता दूँ। सो दोस्तों, फैक्ट्री मोड का मैंने आपको बता दिया, स्पीड का बता दिया, और इसकी निडल पोजीशन कैसे चेंज कर सकते हैं, और इसका जो इस वाले का पोजीशन किस तरह से चेंज कर सकते हैं, और इसका भी, और उसके बाद ये आवर का कैसे रख सकते हैं। और दोस्तों ये C5 है और ये M1 है। सो दोस्तों, ये जो दोनों प्रॉब्लम है इसको आपको खुद नहीं करना है, ये टेक्नीशियन सॉल्व करेगा। कुछ चीज़ें आप खुद से कर सकते हो, लेकिन ये चीज़ जो है ये मशीन का और मोटर का, ये एक मोटर यहाँ का है और ये मशीन का है। सो दोस्तों, ये जो दोनों C5 और M1 का सीधा टेक्नीशियन को ये टेक्नीशियन सॉल्व करेगा, ये आपको सॉल्व नहीं करना है, क्योंकि कुछ चीज़ें आप सॉल्व कर सकते हो जहाँ तक मैंने आपको बता दिया, और लेकिन ये M1 और C5 को आप सॉल्व नहीं कर सकते। इसके लिए आपको टेक्नीशियन को बुलाना पड़ेगा या तो मशीन आपको लेके जाना पड़ेगा टेक्नीशियन के पास, इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है वो सोल्यूशन करने के लिए, क्योंकि C5 जो है मोटर का वर्जन है और M1 भी मोटर का वर्जन है, ये दोनों है जो कि मोटर का वर्जन है। इसके लिए आपको मशीन लेके जाना पड़ सकता है, नहीं तो घर पे टेक्नीशियन बुलाना पड़ेगा, वो चेक करके बताएगा कि इसमें क्या प्रॉब्लम, मोटर में क्या प्रॉब्लम आ रही है, वो खोल के चेक करेगा, फिर आपको बता देगा। तो कुछ चीज़ें आप इस तरह से सॉल्व कर सकते हैं, पर कुछ चीज़ों के लिए आपको टेक्नीशियन बुलाना पड़ता है। तो C5 और M1 के लिए आपको टेक्नीशियन इस तरह से बुलाना पड़ सकता है। सो दोस्तों, अब मैं इसकी नेक्स्ट सेटिंग आपको बताऊंगा। सो दोस्तों, मैं आपको बता दूं, सबसे पहले ये जो नंबर्स है इसको आप हटा भी सकते हो, इसको रख भी सकते हो। ये मोटर व्हीकल की तरह जो नंबर बताता है इसको आप ऑफ भी कर सकते हो, इसको ऑन भी कर सकते हो। मैंने इसको ऑन करके रखा है, तो अब मैं आपको इसको ऑफ करके बताता हूँ।
सो दोस्तों ये जो U1 है वो U1 क्या काम आता है। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं, ये अगर मैंने 1 पे रखा है तो ये मोटर की तरह आपको बताएगा कि ये इसकी मशीन की स्पीड कितनी चल रही है। और अब ये 0 कर देते हैं तो ये ऑफ हो जाता है। इसमें आपको आपकी मशीन कितनी स्पीड पर चलती है वो आपको पता नहीं चलेगा। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं, ये हम इसको सेट कर देते हैं। सो दोस्तों मैं वापस से लेके आता हूँ U1 और इस तरह से इसको सेट कर देते हैं। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं, ये बटन दबा के U1 को लेके आते हैं हम C5 A1 और ये U1, और इसको जो है हम 0 पे करके इसको ऑफ कर देते हैं। और उसके बाद अभी मैं ये जो P बता रहा है आपको और इसका जो स्पीड है वो आपको नहीं पता चलेगा, तो मैंने इसका जो स्पीड है वो ऑफ कर दिया। अभी P है और ये कितने नंबर की स्पीड पर चल रहा है वो आप पता नहीं चलेगा। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं, ये जो स्पीड है वो हटा दिया मैंने। अब इसको वापस से लेके आते हैं हम। दोनों बटन को इस तरह से दबा के रखना है, इसका U1 लेके आना है। तो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं, ये H C5 A1 और ये U1 और ये U0। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं, ये U1 में चालू हो जाता है। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं, ये मैंने चालू कर लिया है और अभी मैं चलाऊंगा तो आपको पता चलेगा ये मशीन कितनी स्पीड पर चल रही है। तो अभी हाल फिलहाल 9 की स्पीड पर चल रही है, 10 की स्पीड पर चल रही है। तो हमने इसका 10 पे स्पीड रखा है, इसके लिए 10 के स्पीड पर चल रहा है। तो ये इस तरह से इसका जो ये डिस्प्ले में बताता है, ये A1 का इस तरह से यूज़ किया जा सकता है। सो दोस्तों अगर आपके घर में वोल्टेज कम आता है तो Error 2 बताता है, तो उसका क्या सोल्यूशन है। सो दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये दोनों बटन को आपको इस तरह से दबा के रखना है और आपको लेके आना है R। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं, ये बटन दबाते रहना है आपको, C5 A1 और ये R आ गया है। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं, ये 0 1 पे 150 वोल्ट तक का है, तो इसको आपको कम कर देना है। अगर आपके घर में वोल्टेज कम आता है तो यह बार बार Error 2 बताता है, तो इसको आपको इस तरह से 0 ला के ऑफ कर देना है। तो ऑफ कर देने के बाद आपको एरर नहीं आएगा। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं, ये एरर इस तरह से नहीं आता है, तो ये Error 2 का प्रॉब्लम का सोल्यूशन है। सो दोस्तों इसका सबसे लास्ट वाला फंक्शन वो भी मैं आपको बताता हूँ। इसका Y जो है वो क्या काम आता है। सो दोस्तों इसका जो Y है वो लेके आता हूँ और इसका जो सोल्यूशन है वो क्या है वो भी मैं आपको बता दूँ। सो दोस्तों आप इसको दबा के रखना है और इसका जो Y है वो लेके आना है और ये रहा इसका R के बाद Y। इसका जो Y है वो क्या काम आता है। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं, अगर आपके घर में 200 300 वोल्ट से कम आ रहा है, 200 वोल्ट आ रहा है, सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं इसका जो वोल्ट है वो कम कर सकते हैं 300 वोल्ट से लेके और ये जो है 26-25 वोल्ट तक का है, मतलब 250 वोल्ट तक का है। तो आप इसको 260 वोल्ट पे, मतलब ये 270 है, 260 है और उसके बाद 260 वोल्ट पे आप इसको सिलेक्ट करके रख सकते हो इस तरह से। ये 260 वोल्ट पे आपने सिलेक्ट कर दिया तो आपका मशीन चलता रहेगा। अगर लाइट चले जाता है तो बंद हो जाता है, अदरवाइज़ अगर आपके मशीन में वोल्टेज कम आता है तो आपको Error 2 बताएगा। तो इसका क्या सोल्यूशन है, 26 नंबर पे रखना है, मतलब 260 नंबर पे आपको इस तरह से रखना पड़ेगा ताकि आपको Error 2 नहीं बताएगा और आपको इस तरह से सेट कर देना है और उसके बाद Error 2 नहीं बताएगा।
सो दोस्तों इसके सारे फीचर्स मैंने आपको बता दिए। अब इसके लास्ट जो फीचर है वो क्या है वो भी मैं आपको बता दूं। सो दोस्तों दोनों बटन को दबा के रखेंगे और मैं आपको एक एक चीज़ डिटेल में बताऊंगा। ये फैक्ट्री मोड का मैंने आपको बता दिया, एल से इसकी स्पीड होती है वो भी मैं आपको बता दिया, और ए से इसका जो नीडल पोजीशन है वो भी मैं आपको बता दिया, और बी से इसका जो नीडल पोजीशन को भी है वो भी मैं आपको बता दिया, और A1 वो भी मैंने आपको बता दिया है, और ये H our का है वो भी मैं आपको बता दिया। C5 को टेक्नीशियन बुलाना पड़ता है, M1 को भी टेक्नीशियन बुलाना पड़ता है, A1 का भी मैंने आपको बता दिया है, और अब ये है A1। सो ये A1 में क्या होता है वो भी आपको बता दूं। ये A1 में ये जो माइनस का जो निशान है वो डिस्प्ले पर दिखता है और हट जाता है। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं ये A1 और ये 0 0 कर देंगे तो जो माइनस का जो निशान है वो हट जाएगा। सो दोस्तों जैक मशीन का जो Error 6 है वो किस तरह से लाते हैं और किस तरह से इसको सॉल्व करते हैं। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं। अब ये मशीन बंद है, मैं इसको पहले चालू भी कर लेता हूँ। मशीन चालू करता हूँ और ये चल रहा है और मैं आपको चला के बताता हूँ। सो दोस्तों हमारी जो मशीन है वो चल रही है, 2 नंबर पे चल रही है। इसको हमने 1 पे 2 पे सिलेक्ट करके रखा है तो ये 2 नंबर पे चल रहा है। तो अब हम इसका जो एरर है वो लेके आते हैं। सो दोस्तों पहले तो मैं इसका मशीन का जो बटन है वो ऑफ कर देता हूँ और उसके बाद इसका जो एरर है वो लेके आते हैं। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं ये जो एक्सीलेटर का जो वायर है इसको हम निकाल देते हैं और उसके बाद इसका जो Error 6 है वो आता है। तो अब ये Error 6 कैसे आता है और इसको किस तरह से सॉल्व करते हैं वो भी मैं आपको बताऊँगा। सो दोस्तों हमने मशीन का जो वायरिंग है वो निकाल दिया है और अब जो इसका जो Error 6 है क्या आता है वो मैं आपको बताऊँ। सो दोस्तों हम जो मशीन है इसका चालू करते हैं और इसमें क्या बता रहा है। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं ये एरर बता रहा है। दोस्तों ये वायरिंग प्रॉब्लम है। तो इस तरह से ये अब हम इसका जो वायरिंग है वो वापस से लगा देते हैं और उसके बाद इसका Error 6 जो है वो सॉल्व हो जाएगा। सो दोस्तों ये Error 6 होता है, इस तरह से आता है। तो इसका जो वायर है वो इस तरह से हमको वापस से लगाना पड़ता है और इस तरह से हम इसका जो वायर है वो अच्छे से सेट कर देते हैं। सो दोस्तों ये जो वायर है इसको हमने अच्छे से सेट कर दिया है और अब इसका जो वायरिंग है वो अच्छे से सेट हो गया है और ये जो मशीन है वो बंद है और अब हम इसको वापस से चालू कर लेते हैं और आप इसे देख सकते हैं इसमें जो एरर है कोई एरर नहीं बता रहा है। तो ये Error 6 किस तरह से होती है जो सो दोस्तों मैं आपको नीचे भी बता दूँ। सो दोस्तों ये जो Error 6 है वो बॉक्स की वजह से आता है। Error 4 जो है वायरिंग प्रॉब्लम में है तो आता है, और Error 6 है जो ये जो बॉक्स ख़राब हो जाता है तो Error 6 आता है। और जो Error 4 है वो वायरिंग प्रॉब्लम, जैसे कि आपने जो एक्सीलेटर का वायर है हमने वो निकाल दिया तो उसमें। सो दोस्तों जैक मशीन का जो Error 6 है और Error 4 है वो मैंने आपको बता दिया है, और Error 7 है वो कैसे आता है। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं मशीन को अब हम उल्टा करेंगे तो इसमें से Error 7 बताएगा। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं ये Error 7 बता रहा है, तो इसको ऑफ भी कर सकते हैं क्योंकि Error 7 इसलिए बताता है मशीन का जो ऑयल है वो कम हो जाता है तो Error 7 इस तरह से बताता है और मशीन चलता नहीं है। सो दोस्तों इसका क्या सोल्यूशन है वो भी मैं आपको बता दूँ। सो दोस्तों हमारा जो मशीन है इसको हमको बहुत ध्यान से सीधे अच्छे से रखना है क्योंकि ये मशीन बहुत ज़्यादा भारी है। और सो दोस्तों अब हम इसका G1 लेके आते हैं और उसके बाद इसका जो ऑयल लेवल है उसको ऑफ करके मैं आपको बताता हूँ। तो दोनों बटन को इस तरह से दबा के रखेंगे और ये B ये है 0 और ये G1। सो दोस्तों ये Error 7 G1 से बताता है और ये 0 हो जाता है तो ये ऑफ हो जाता है, Error 7 नहीं बताता है। तो सो दोस्तों Error 2 कैसे आता है, Error 2 में भी मैं आपको बता दूं, अगर आपके घर में जो वोल्टेज है वो कम आता है तो उसके लिए Error 2 का प्रॉब्लम आता है। तो Error 2 के प्रॉब्लम का इसका क्या सोल्यूशन है, तो Error 2 के लिए हम इसको Y पे लेके आएंगे। सो दोस्तों हम इसका जो है Y पे लेके चलते हैं इसको इस तरह से, और इसका जो पोजीशन है C5 M1 UA और ये R और ये Y। सो दोस्तों ये जो Y है वो क्या करता है, सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं। अगर आपके घर में वोल्टेज कम आता है तो आपको एरर, सो दोस्तों आपके घर में अगर वोल्टेज कम आता है तो आपको Error 2 बताता है। सो दोस्तों इसके लिए आपको ऑफ कर देना है। तो आपको वोल्टेज आपका घर में थोड़ा सा कम भी आ रहा है तो आपको इस तरह से ऑफ कर देना है ताकि Error 2 नहीं बताएगा। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं। लेकिन Error 1 कैसे बताता है, सो दोस्तों वो भी मैं आपको बता दूँ। सो दोस्तों सबसे पहले मैं इसका जो Error 1 है पहले वो लेके आता हूँ और वो भी मैं आपको बताता हूँ ये Error 1 कैसे आता है। सो दोस्तों मशीन का जो शटर है ये Error 1 आता है। तो अब हम इसका जो Error 1 है वो लेके आते हैं और इस तरह से हम कोई भी धागा है उसको इस तरह से फंसाते हैं। सो दोस्तों जैक मशीन में Error 1 को किस तरह से लाते हैं और इस तरह से किस तरह से सॉल्व कर सकते हैं। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं ये 3 से 4 इंच धागा निकालने के बाद आपको इस तरह से धागा रखना है ऐसे और उसके बाद लगाना है। लेकिन हम धागे को थोड़ा सा इस तरह से फंसा लेते हैं ताकि Error 1 का क्या सोल्यूशन है वो भी मैं आपको बता दूँ। सो दोस्तों इस तरह से ये Error 1 लेके आना होता है और ये मैंने धागा इस तरह से लगा दिया है। तो इस तरह से ये धागा फंसेगा। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं। और सो दोस्तों Error 1 है जो इस तरह से आता है। अगर आपके मशीन में धागा इस तरह से फंस जाता है तो Error 1 आता है। सो दोस्तों Error 1 आता है तो इसका क्या सोल्यूशन है, अगर आपके मशीन में धागा फंस जाता है तो उसको आपको इस तरह से निकालना पड़ता है। सो दोस्तों इसका जो धागा है वो मैं आपको निकाल के बताता हूँ। सो दोस्तों आपको इस तरह से सबसे पहले ये प्लेट निकालनी पड़ेगी और उसके बाद इसको खोलना पड़ेगा। ये जो ऊपर की जो प्लेट है इसको खोल के आपको इस तरह से निकालना पड़ेगा। तो दोस्तों इसका जो दोनों स्क्रू है इसको हम अच्छे से खोल लेते हैं। उसके बाद आपको इस तरह से इस प्लेट को जो है वो निकालना पड़ेगा और ये जो धागा है वो फंस गया था, इसके लिए Error 1 आता है। तो इसका जो सोल्यूशन है वो ये है कि इसको आपको सारे धागे को क्लीन करना पड़ेगा और इसका जो शटर है वो भी आपको निकालना पड़ेगा। सो दोस्तों शटर निकालने के बाद आप इसे देख सकते हैं और ये जो धागा है ये अंदर फंस गया था, इसके लिए Error 1 आता है। तो इसको Error 1 का सोल्यूशन ये आपको ये एक प्लेट खोलनी पड़ती है और ये जो प्लेट है ये निकालनी पड़ती है। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं ये जो दोनों प्लेटें हैं वो निकालनी पड़ती है और यहाँ पर धागा फंस जाता है तो वो निकालना पड़ता है। बॉबिन वाइंडर इसको लगा देते हैं और वापस से हम इसको ये जो प्लेट है इसको भी हम इस तरह से लगा देते हैं और इसका जो दोनों स्क्रू है उसको भी हम अच्छे से लगा के सेट कर देते हैं। इसमें टाइट कर लेंगे ताकि स्टिचिंग करने में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। इसके लिए हम इसको अच्छे से जो है इसको टाइट कर लेते हैं और इसका जो प्लेट है वो भी हम इसको लगा लेते हैं। इस तरह से इसका जो प्लेट है वो लगता है। और सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं इसका जो प्लेट है इस तरह से लगता है और ये ऐसे सेट होता है। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं ये जो स्टिचिंग है वो रुक गई थी, जो धागा फंस गया था इसको हमने निकाल लिया है और अभी हम वापस से इसको स्टिच करेंगे। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं इस तरह। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं इस तरह से हम इसको स्टिच करते हैं। स्पीड को है जो थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं, उसके बाद इसका जो स्टिचिंग है वो चेक कर लेते हैं। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं इसका जो स्टिचिंग है वो थोड़ा सा लूज़ है तो हम अच्छे से टाइट भी कर लेते हैं और मैं आपको बताता हूँ। सो दोस्तों इसका जो स्टिचिंग है वो परफेक्टली। सो दोस्तों Jack machine key sari setting मैंने आपको डिटेल में बता दी। एक बार फिर से मैं आपको रिवाइड करा देता हूं कि इसकी एक एक सेटिंग क्या काम में आता है। सो दोस्तों हम दोनों बटन को दबा के रखेंगे और इसका फर्स्ट ऑप्शन क्या आता है तो ये आता है फैक्ट्री मोड। सो दोस्तों ये फैक्ट्री मोड पे इसकी 45 तक की स्पीड रहती है फैक्ट्री मोड पे। और इसके अलावा हम नेक्स्ट पे चलते हैं तो इसकी जो नेक्स्ट है एल से इसकी स्पीड है, इसकी जो स्पीड है 50 तक आप इसको बढ़ा सकते हो, 50 तक इसकी स्पीड रहती है। अगर आप नॉर्मल पे चलाते हो तो 40 तक की स्पीड रहती है, 40 45, पर इस पे आपको 50 तक की स्पीड रहती है। और नेक्स्ट जो है वो क्या आता है, सो दोस्तों ये A1 है, A1 और A0। सो दोस्तों ये जो नीडल पोजीशन है 0 पे प्रेस करके रखा तो माइनस का निशान नहीं आएगा और आपने 1 पे रखा है तो माइनस का निशान आएगा। और सो दोस्तों ये B1, B0, B1 और B2 ये तीनों फंक्शन यहाँ पे वर्क करता है। सो दोस्तों ये जो है B1, B2 और B0। सो दोस्तों ये जो फंक्शन है वो इसके लिए वर्क करता है। इसमें आप इस तरह से सेट कर सकते हो। अभी ये B2 पे है और इसको सेट करके B1 पे भी कर सकते हैं। सो दोस्तों यहाँ पे भी बताएगा आपको कि B2 चल रहा है। आते हैं सो दोस्तों फैक्ट्री मोड का है, एल्स का बता दिया मैंने आपको, ए का A1 का बता दिया, बी का बता दिया मैंने आपको, और अभी G1। सो दोस्तों G1 में ये Error 7 बताता है, तो वो हटाने के लिए होता है। अगर आपके टैंक में ऑयल कम हो तो Error 7 हटाने के लिए G1 है। सो दोस्तों नेक्स्ट सेटिंग पे जाते हैं हम। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं ये H1। सो दोस्तों H1 का मतलब होता है कि आपकी मशीन जो आप काम करना छोड़ देंगे तो 10 मिनट बाद ये मशीन अपने आप बंद हो जाएगी। तो इसको आप बढ़ा भी सकते हो, 0 कर सकते हो, तो ये मशीन बंद नहीं होगी। अगर आप काम करते करते आप उठ भी गए तो मशीन बंद नहीं होगी, तो इसके लिए होता है। अगर आप चाहे तो ऑफ भी कर सकते हैं, नहीं तो ऑन भी रख सकते हैं। सो दोस्तों अभी इसकी चलते हैं नेक्स्ट। C5 जो होता है वो आपको नहीं करना है, क्योंकि C5 जो होता है वो टेक्नीशियन ही ये कर सकता है, क्योंकि हमें इसके बारे में नहीं पता होता है। तो C5 को नहीं छेड़ेंगे, M1 को भी नहीं छेड़ेंगे। उसके बाद आता है R। सो दोस्तों R से इसका वोल्टेज होता है, और जो कि इसका वोल्टेज होता है 260 250 समथिंग इसका वोल्टेज होता है। और ये जो Y है ये भी वोल्टेज के लिए होता है। अगर आपके घर में वोल्टेज कम आता है तो इसको Error 2 बताएगा। सो दोस्तों ये जो Y है इसकी में आपको Error 2 बताता है। अगर आपके घर पे वोल्टेज कम है तो Error 2 बताएगा। और सबसे लास्ट है ये। सो दोस्तों ये क्या काम आता है, ये A1 जो है ये मोटरसाइकिल का वर्जन जैसा है। आप मशीन चलाते हो तो इसमें आपको पता चलता है कि कितने की स्पीड पे चल रहे, तो ये A1 है और A0 है। सो दोस्तों आप इसे देखते हैं A0 में आपको ये मशीन का जो स्पीड है वो नहीं पता चलेगा, A1 रख दोगे तो आपको मशीन की स्पीड पता चलेगी।
सो दोस्तों Jack Sewing Machine की सारी सेटिंग्स मैंने आपको डिटेल में बताया है। कैसा लगा आपको ये वीडियो? अगर आप इस मशीन को खरीदना चाहते हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक मिल जाएगी, वहां जाके आप इसको खरीद सकते हो। आज के वीडियो में इतना ही। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.